Mann Ki Baat कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने कोरोना महामारी के दौरान आपदा को अवसर में बदलने, किसानों की शक्ति और लोगों द्वारा पर्व और पर्यावरण के बीच संतुलन बनाकर काम करने की सराहना भी की। उन्होंने पोषण अभियान के लिए जन भागीदारी को महत्वपूर्ण भी बताया।
हो, पोषण माह हो, इनके माध्यम से ज्यादा से ज्यादा जागरूकता पैदा की जा स्कूलों को जोड़ा गया, समय के साथ बदलाव के चुनौतियां।
कोरोना काल में देश कई मोर्चों पर लड़ रहा है, लेकिन कोरोना संकट की वजह से उत्पन्न हुई चुनौतियों को देश भर में शिक्षकों ने स्वीकार किया और इसे अवसर के रूप में बदल दिया।
मुझे खुशी है कि हमारे शिक्षकों ने इस चुनौती को न केवल स्वीकार किया बल्कि उसे अवसर में बदल भी दिया।
प्रधानमंत्री ने कहा कि आज शिक्षण के लिए तकनीक का इस्तेमाल सहजता से हो रहा है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति की चर्चा करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि इससे देश में बड़ा बदलाव आएगा और इसका लाभ विद्यार्थियों तक पहुँचाने में शिक्षकों की महत्वपूर्ण भूमिका होगी।
पढ़ाई में तकनीक का ज्यादा से ज्यादा उपयोग कैसे हो, नए तरीकों को कैसे अपनाएं, छात्रों को मदद कैसे करें। पढ़ाई में तकनीक का ज्यादा से ज्यादा उपयोग कैसे हो, नए तरीकों को कैसे अपनाएं, छात्रों को मदद कैसे करें, ये हमारे शिक्षकों ने सहजता से अपनाया है और अपने स्टूडेंट्स को भी सिखाया है। आज देश में हर जगह कुछ न कुछ innovation हो रहे हैं। शिक्षक और छात्र मिलकर कुछ नया कर रहे हैं। मुझे भरोसा है जिस तरह देश में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के जरिए एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है, हमारे शिक्षक इसका भी लाभ छात्रों तक पहुंचाने में अहम भूमिका निभाएंगे। महत्वपूर्ण है कि हर क्षेत्र के मौसम, वहां के स्थानीय भोजन और वहां पैदा होने वाले अन्न, फल, सब्जियों के अनुसार एक पोषक, न्यूट्रिएंट रिच डाइट प्लान बने।
किसानों की मेहनत की सराहना करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना की इस कठिन परिस्थितियों में भी किसानों ने अपनी ताकत को साबित किया है। उन्होंने कहा कि भारतीय कृषि कोष का निर्माण किया जा रहा है। प्रधानमंत्री ने यह भी कहा कि हर क्षेत्र में मौसम के अनुरूप एक संतुलित और पोषक आहार योजना तैयार की जानी चाहिए।
अब जैसे मिलेट्स, मोटे अनाज, रागी है, ज्वार है। हमारे देश में इस बार खरीफ की फसल की बुआई पिछले साल के मुकाबले सात प्रतिशत ज्यादा हुई है। धान की रोपाई इस बार लगभग दस प्रतिशत, दालें लगभग पांच प्रतिशत, मोटे अनाज कोर्स सीरियल्स लगभग तीन प्रतिशत, ऑयल सीड्स लगभग तेरह प्रतिशत, कपास लगभग तीन प्रतिशत ज्यादा बोई गई है। मैं इसके लिए देश के किसानों को बधाई देता हूं, उनके परिश्रम को नमन करता हूं। ये हमारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था के लिए भी एक नई शुरुआत का समय होता है।
कोरोना के संकट के बावजूद लोग पर्व और पर्यावरण के बीच संतुलन बनाकर काम कर रहे हैं। इस बात की प्रधानमंत्री ने प्रशंसा भी की।
किसानों की शक्ति से ही तो हमारा जीवन, हमारा समाज चलता है।
उन्होंने कहा कि कोरोना के संकट काल में लोगों में उमंग और उत्साह है, लेकिन सबके मन को छू जाए वैसा अनुशासन भी है।
हमारे पर्व आज जब हम देश को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास कर रहे हैं, देश के लिए जीते हैं और देश के लिए अपना बलिदान भी देते हैं।
प्रधानमंत्री की Mann Ki Baat कार्यक्रम की अड़सठवीं कड़ी थी, जबकि दूसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद Mann Ki Baat की ये पंद्रहवीं कड़ी थी।
कितने ही बम धमाकों, कितनी ही आतंकी साजिशों को रोकने।
Bureau report, Rajya Sabha TV.